Hello everyone, welcome back to Rankers J E E YouTube channel. कैसे हो तुम सभी लोग? I hope तुम सभी लोग बहुत बढ़िया कर रहे होगे। इस वीडियो में यार मैं तुमको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि जोसा काउंसलिंग में भैया ये फ्रीज, फ्लोट और स्लाइड ऑप्शन क्या होता है, इसको हमको क्या कब चूज करना होता है, कैसे चूज करना होता है, इसका मतलब क्या है, सारी चीज मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा हूँ। इससे पहले अगर हमारी पूरी काउंसलिंग की सीरीज चल रही है वीडियोस की, तो अगर तुम्हारे को कोई भी डाउट है, शायद मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बना दी होगी, तो तुम वीडियो सेक्शन पे चेकआउट करो इसी चैनल पे। और अगर तुम्हारे डाउट के वीडियो अभी तक नहीं बनी है तो मेरे को इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताओ कि भैया इस सेक्शन पे डाउट है, तो मैं उसके लिए भी वीडियो लेकर के आ जाऊंगा। ठीक है, सो अभी बात करते हैं भैया ये होता क्या है। ठीक है, पहले तो देख सकते हो जोसा की ऑफिशियल वेबसाइट है, तुम्हारा registration and choice filling officially start हो चुकी है। यहाँ पर जाकर के तुम ऑफिशियल अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, जो कि फ्री है अभी के लिए, है ना। बाद में मैंने बताया था जैसे ही तुम्हारी चॉइस फिल हो जाएगी, लॉक हो जाएगी, किसी राउंड में तुमको सीट मिली, तब तुमको जोसा को चार हजार रुपये फीस देनी पड़ेगी। अब भैया बात करते हैं Freeze Float Slide की। ये देख सकते हो, ये इनके बिजनेस रूल्स का एक ऑफिशियल पेज है। पहले मैं समझा देता हूँ कि होता क्या है, फिर हम इसको एक बार पढ़ लेंगे। देखो, Freeze Float Slide कब यूज होता है? जब तुमको एक्चुअल राउंड में कोई एक सीट मिल जाती है। ठीक है, जैसे राउंड वन में मिली तो वहां पर यूज करोगे, नहीं मिली तो राउंड टू में मिलेगी, राउंड टू में यूज करोगे। जब भी तुमको पहली बार सीट मिलती है तब तुम इस ऑप्शन को चूज करते हो। ठीक है, आ, अब सिंपल समझाता हूँ। फॉर सपोज एग्जांपल, एक बंदा है, उसने दस चॉइसेस कर रखी, दस चॉइस फिलिंग कर रखी है, है ना, और उसको जो है फर्स्ट राउंड पे ही, फॉर सपोज हमने मान लिया फर्स्ट राउंड पे ही फिफ्थ नंबर की चॉइस उसको अलॉट हो गई। ठीक है, फिफ्थ नंबर की चॉइस उसको अलॉट हो गई फर्स्ट राउंड पे ही। अच्छा, अब बड़े ध्यान से सुनना, सिक्स्थ से लेकर टेंथ तक की चॉइसेस अब उसके लिए खत्म हो चुकी है, अब वो उसको जोसा में आगे नहीं मिल पाएगी, इसलिए अपनी चॉइस फिलिंग बड़े ध्यान से करना। अब फिफ्थ नंबर की उसको मिल गई तो अब उसको क्या करना पड़ेगा, सीट एक्सेप्टेंस फी देना पड़ेगा forty thousand for general E W S and O B C, twenty thousand for S C S T, जिसमें चार हजार जोसा की फीस इंक्लूडेड है। ये करोगे, फिर तुम डॉक्यूमेंट सारे अपलोड करोगे, वो वेरीफाई होंगे, उसके बाद तुमको एक ऑप्शन पूछा जाएगा कि भैया फ्रीज करना है, फ्लोट करना है या स्लाइड करना है। ध्यान से सुनना, सबसे पहले इंपॉर्टेंट होता है फ्रीज। फ्रीज मतलब अगर तुमको ये सीट पसंद आ गई है फिफ्थ नंबर की ही, और तुम आगे राउंड में नहीं देखना चाहते हो कि फोर्थ, थर्ड, सेकंड, फर्स्ट मिलेगा क्या, तो तुम फ्रीज करके अपना कॉलेज को फाइनल करके बाहर हो सकते हो काउंसलिंग से। ठीक है, काफी लोग बोलते हैं भैया फ्लोट करने का पैसा लगता है क्या, स्लाइड करने का पैसा लगता है क्या? नहीं लगता है मेरे भाई, इसलिए मेजॉरिटी लोग फ्लोट या स्लाइड करते हैं। अब भाई जिसको अब एग्जांपल देता हूँ, जिसने भैया ऑल इंडिया रैंक वन डाल रखा है, उसको राउंड वन में आई I T Bombay का सी एस सी मान लो उसे भरा है, उसको मिल गया, तो वो फ्लोट करके क्या करेगा, है ना, तो वो फ्रीज करके फर्स्ट राउंड में बाहर हो जाता है। वह ऐसी एग्जाम्पल है। अब मान लो तुमको फिफ्थ नंबर की चॉइस मिली है, बढ़िया मजा आ गया। मान लो मेरे को फिफ्थ नंबर की आ, सीट मिल गई है, अब मैं आगे के राउंड्स में देखना चाहता हूं कि मेरे को फोर्थ, थर्ड, सेकंड या फर्स्ट मिल सकता है क्या, तो मैं उसके लिए कर दूंगा फ्लोट। अगर आगे के राउंड में कोई उनमें से मिल गया तो वो अलॉट हो जाएगा, नहीं मिला तो फिफ्थ वाला मेरा रिटेन करेगा। अब भैया what is difference between float and slide? तो देखो, फ्लोट उसके लिए होता है कि अगर आपने फिफ्थ में आपको for suppose N I T for suppose Jamshedpur मिला है, ठीक है, एन I T Jamshedpur मिला है फिफ्थ में, और अगर तुम स्लाइड करते हो तो सिस्टम ऐसे देखेगा कि तुम फोर्थ थर्ड सेकंड फर्स्ट में अगर कोई एन आई टी जमशेदपुर की ही चॉइस भरे होगे, मतलब ब्रांच दूसरी हो जाए कॉलेज सेम रहे, तो सिर्फ उसमें वो अपग्रेड करके देगा स्लाइड में, समझ रहे हो। जैसे कि भाई मेरे को तो एन आई टी जमशेदपुर ही जाना है, फॉर सपोज मैंने फिफ्थ में मेरे को जमशेदपुर की ऑप्शन मिल गई है, अब मैंने थर्ड और फर्स्ट में भी जमशेदपुर भरा हुआ है और सेकंड और फोर्थ में कुछ और है, लेकिन अब मेरा मन है कि मेरे को जमशेदपुर ही जाना है, तो मैं क्या कर दूंगा, स्लाइड कर दूंगा। अब अगर मेरे को अपग्रेड होगी तो या तो थर्ड में होगी या तो फर्स्ट में होगी, यानी कि जमशेदपुर वाले ऑप्शंस में होगी। तो ये हो गया slide, same college different branch. Float करोगे तो चारों ऑप्शंस ओपन होंगे अपग्रेड के लिए, और फ्रीज करोगे तो उसी समय फ्रीज होकर के तुम बाहर आ जाओगे। इसके लिए कोई भी एक्स्ट्रा पैसा नहीं देना होता है, ठीक है। सो ये कंप्लीट चीज़ है, वही चीज़ आपको यहाँ पर इंग्लिश में देखी हुई मिल जाएगी, आप चाहो तो पढ़ सकते हो। Freeze Float स्लाइड आपको चूज करना है, ठीक है। In the case candidate has allotted seat is first choice, he will freeze. In such situation the candidate may either accept and freeze the offered seat और मे रिजेक्ट, ठीक है। ये तुम्हारा फ्रीज का ऑप्शन हो गया। फ्लोट में बोलता है कि कैंडिडेट ने एक्सेप्ट कर लिया है और academic programme of higher preferences of any institute, देखो उसने बोल्ड में लिखा है ना, तो उसने वो करेगा। और स्लाइड मतलब कि with in the same institute, ठीक है, ब्रांच चेंज होती है। तो ये सिंपल सी चीज़ थी। तो I hope video पसंद आई होगी। और सीट मैट्रिक्स वगैरह भी जोसा ने रिलीज कर दी है, तो जाके देख सकते हो, सीट्स बढ़ गई है। और ये तुम्हारी लास्ट ईयर की और मतलब तीन साल की यहाँ पर तुम्हारे पास कट ऑफ what of है, तो तुम देख सकते हो, ठीक है। I hope video पसंद आई हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, हमें कमेंट सेक्शन में बताओ और कैसी वीडियो चाहिए। Thank you so much.